हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे हमारा सेकंड इंडिविजुअल वर्बल टेस्ट जिसका नाम है स्टैनफोर्ड बिनेट टेस्ट। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा second test, that is your Stanford Binet test. एक बार मुझे बता देंगे ऑडियो वीडियो क्लियर है या नहीं? एक बार बता देंगे ऑडियो वीडियो क्लियर है या नहीं? ठीक है, तो अब हम डिस्कस करेंगे हमारा सेकंड टेस्ट जिसका नाम है स्टैनफोर्ड बिनेट टेस्ट। पहला जो टेस्ट हमने डिस्कस किया था वो था आपका बीनेट साइमन स्केल जो दिया गया था 1905 में। अब देखो स्टैनफोर्ड बिनेट टेस्ट को नाम से जब हम पढ़ेंगे तो कहीं तक हमें ये लग रहा है, चलो आपका यहाँ पर एक आइडिया हम लोग ले लेते हैं कि सपोज करो कि आपको पूछा गया है कि स्टैनफोर्ड बिनेट टेस्ट किसने दिया है, ठीक है, और आपको यहाँ पर ऑप्शन मिला है first that is your Binet, second option आपको मिले हैं यहाँ पर मैंने लिख दिया नाम टर्मन का, ठीक है। तीसरा ऑप्शन आपको जो यहाँ पर दिया गया है वो है आपके पास कैटल, ठीक है। फोर्थ वन जो आपको ऑप्शन मिला है यहाँ पर वो मिला है थॉर्नडाइक। और आपको क्वेश्चन पूछा गया कि ये जो स्टैनफोर्ड बिनेट टेस्ट है वो किसने दिया है, तो एक रफ आइडिया देकर मुझे अपने अपने, अ, जो आंसर है वो फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर सही आंसर कौन सा रहने वाला है। फटाफट बताना है मुझे। देखो आपने क्वेश्चन नहीं पढ़ा, कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा, डजेंट मैटर, लेकिन हम जब पेपर में जाते हैं तो जो क्वेश्चन हमें नहीं आता है वहां पर हम अपनी मेंटल एबिलिटी का यूज करते हैं, जो हमने टू फैक्टर थ्योरी में पढ़ी थी, that is your general mental ability. Terman, ठीक है, ओके, नेक्स्ट कोई और? First option, okay, Binet, Binet, कई बोल रहे हैं बिनेट ने दिया, कई बोल रहे हैं टर्मन ने दिया, और सुजाता मैम बोल रहे हैं टर्मन, ठीक है, टर्मन ने दिया है या बिनेट ने दिया है। अब देखो यहाँ पर कहानी क्या है। कहानी ये है कि जब बिनेट ने हमारा पहला टेस्ट दिया था जिसका नाम हमने पढ़ा था बिनेट साइमन स्केल, ठीक है, बिनेट साइमन स्केल ये दिया था हमारा बिनेट ने। ये किसने दिया था? बिनेट ने। अब जो टर्मन थे उन्होंने क्या किया, बिनेट के टेस्ट को क्या किया, रिवाइज किया, रिफॉर्म किया और उसे एक नया नाम दे दिया स्टैनफोर्ड बिनेट टेस्ट। तो नो डाउट जब भी कोई पर्सन इस टेस्ट को पहली बार पढ़ेगा तो वो अपनी जनरल मेंटल एबिलिटी के आधार पर यही सपोज करेगा कि ये टेस्ट जो है वो किसने दिया, बिनेट ने। अब क्यों सपोज करेगा उसका भी रीजन ये है कि यहाँ पर हमें क्या लिखा हुआ मिलता है, बिनेट। ऐसा ही होगा ना, बोलो ऐसा ही होगा, ऐसा ही होगा ना। अब यहाँ पर आप लोगों ने क्या ध्यान रखना है कि ये जो टेस्ट है आपका, ये किसके द्वारा दिया गया है? ये दिया गया है टर्मन के द्वारा। It was given by Terman, it was given by Lewis Terman, जिनका पूरा नाम है लुइस टर्मन, ठीक है। लुइस टर्मन ने बीनेट के टेस्ट को रिवाइज किया और उसे एक नया नाम दे दिया स्टैनफोर्ड बीनेट टेस्ट। अब बीनेट का नाम इन्होंने इसलिए यहाँ पर रखा क्योंकि इन्होंने जो टेस्ट रिवाइज किया था वो किसका था? बीनेट का था। बोलो क्लियर है? अब तो गलत नहीं होगा ना क्वेश्चन? ओके, बीएड के बाद आज ये सब पढ़ रहे हैं, ठीक है, कोई बात नहीं। अब देखो यहाँ पर नेक्स्ट कि ये टेस्ट जो है वो कब दिया गया था, तो 1916 में इस टेस्ट को प्रेजेंट किया गया था लुइस टर्मन के द्वारा। अब मुझे फटाफट बताएंगे कि 1916 में और क्या काम हुआ था इंटेलिजेंस के रिगार्डिंग, फटाफट बताना है मुझे आंसर में, फटाफट बताइए। अब मुझे लग रहा है कि पिछले नोट्स जो हैं, जो हमने पीछे काम किया है, वो पेज जो है वो स्किप किए जा रहे हैं। फटाफट आईक्यू टर्म दी है, नहीं आईक्यू टर्म जो है वो नहीं दी गई है, आईक्यू कॉन्सेप्ट नहीं दिया गया है, वो तो आपका दिया गया है 1912 में, बिल्कुल सही, ठीक है। 1916 में इन्हीं के द्वारा जो है वो आईक्यू का फॉर्मूला दिया गया था, जो हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, M A upon C A into hundred, ठीक है। चलिए अब देखो, जब लुइस टर्मन ने इस टेस्ट को परफॉर्म किया था तो उन्होंने अलग-अलग एज ग्रुप के बच्चों को अलग-अलग टेस्ट के लिए डिवाइड किया था। तो इन्होंने जब टेस्ट दिया तो इन्होंने कहा कि जो 3 से 10 साल के बच्चे हैं, इन्होंने क्या कहा कि जो 3 से 10 साल के बच्चे हैं उनके इंटेलिजेंस को मेजर करने के लिए कितने टेस्ट परफॉर्म किए जाएंगे, 6 टेस्ट परफॉर्म किए जाएंगे। दूसरा इन्होंने क्या कहा कि अब जो 12 साल के बच्चे हैं, 3 से 10 साल के बच्चों के लिए 6 टेस्ट, 12 साल के बच्चों के लिए उनकी इंटेलिजेंस को मेजर करने के लिए जो टेस्ट दिए जाएंगे वो रहेंगे आपके 6 टेस्ट। और नेक्स्ट जो इन्होंने कहा वो क्या कहा कि 14 साल के बच्चों के लिए जो टेस्ट होंगे वो कितने रहेंगे आपके, 6 टेस्ट जो हैं वो दिए जाएंगे, ठीक है। कितने टेस्ट दिए जाएंगे, 6 टेस्ट परफॉर्म किए जाएंगे उनके इंटेलिजेंस को मेजर करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर फोर्थ जो आता है, फोर्थ इन्होंने दिया 16 इयर्स के बच्चों के लिए। तो 16 इयर्स के बच्चों के लिए जो कहे वो भी कितने थे आपके पास, 6 टेस्ट। छः, सोलह के बाद दिए 18 साल के बच्चों के लिए, तो 18 साल के बच्चों के लिए भी जो टोटल टेस्ट उनकी इंटेलिजेंस को मेजर करेंगे वो कितने रहेंगे आपके, 6 टेस्ट। तो आपको यहाँ पर याद रखने का सबसे आसान तरीका है वो है आपके पास बारह साल का, क्योंकि सिर्फ बारह साल के बच्चों के लिए इन्होंने जो टेस्ट के नंबर रखे थे वो रखे गए थे आठ टेस्ट जो उनकी इंटेलिजेंस को मेजर करने के लिए यूज किए जाएंगे। बाकी के आपके सबके लिए कितने थे, छः छः टेस्ट जो है वो परफॉर्म किए जाएंगे। यहाँ तक क्लियर है? ये वाला टेस्ट क्लियर है तो यस और नो में आंसर आप लोग बोल सकते हैं फटाफट, ठीक है। इसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट टेस्ट आता है वो है हमारा third test, that is your Wechsler intelligence test. नाम तो सुना होगा आप लोगों ने, सुना है वेक्सलर Intelligence Test, सुना है ना? वेक्सलर का नाम सुना है? नहीं सुना है, ठीक है, कोई बात नहीं। जो नेक्स्ट टेस्ट आता है हमारा वो है वेक्सलर Intelligence Test या इंटेलिजेंस स्केल भी हम इसे बोल सकते हैं, ठीक है। अब देखिएगा जो वेक्सलर इंटेलिजेंस स्केल है हमारा, यहाँ से आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पहला आपको यहाँ से ध्यान रखना है। अभी तक हमने जो पढ़ा वो था इंडिविजुअल वर्बल टेस्ट, ठीक है, यही पढ़ रहे हैं ना कि इंडिविजुअल वर्बल के अंडर कौन-कौन से टेस्ट आते हैं, जिसमें हमने दो डिस्कस किए आपके। एक हमने डिस्कस किया है बिनेट साइमन स्केल और दूसरा हमने डिस्कस किया वो था आपके पास स्टैनफोर्ड बिनेट टेस्ट। अब तीसरा जो हम पढ़ रहे हैं वो है आपका वेक्सलर इंटेलिजेंस स्केल। अब यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है, जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है आपका, वो क्या पूछा गया है, ये आपका नो डाउट ये कैसा टेस्ट है आपका, इंडिविजुअल है। ये कैसा टेस्ट है आपका, इंडिविजुअल टेस्ट है। लेकिन इस टेस्ट में आपको एक बात याद रखनी है कि ये व्यक्तिगत होने के साथ-साथ क्या है, वर्बल भी है और नॉन वर्बल भी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको याद रखना है। अगर आपको पूछा जाए कि वेक्सलर आपका वर्बल है या नॉन वर्बल है, तो ये वर्बल भी है और नॉन वर्बल भी है। और एग्जाम में जो क्वेश्चन आपको पूछा गया था वो क्या पूछा गया था, वो पूछा गया था कि वेक्सलर Intelligence Test इज इस तरह से, Wechsler Intelligence Test scale is, अब फर्स्ट क्या मिला था, इंडिविजुअल, दूसरा क्या मिला था आपके पास यहाँ पर ग्रुप, और तीसरा आपको मिला था वर्बल, और फोर्थ आपको मिला था नॉन वर्बल। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा था और कंफ्यूजिंग था, क्योंकि हम तो क्या कर रहे हैं कि जो वेक्सलर है वो वर्बल है या नॉन वर्बल है, ये तो हमने सोचा ही नहीं, ठीक है। तो आपने, मैंने क्या बताया कि ये वर्बल भी है नॉन वर्बल भी है, और क्वेश्चन हमें कुछ इस तरह से पूछा गया था, तो आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर आंसर क्या हो सकता है, फटाफट बताना है मुझे।
इंडिविजुअल है, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब ये हम कैसे आइडेंटिफाई कर पाए, क्योंकि हमने तो पहले पढ़ लिया है कि ये वर्बल भी है और नॉन वर्बल भी है। तो आपने एक बात यहाँ पर ध्यान रखनी है कि सपोज करो कि अगर हम यहाँ से वर्बल चूज करते हैं, ठीक है, तो वर्बल चूज करते हैं तो हमने तो ये भी पढ़ा है कि नॉन वर्बल है, और अगर नॉन वर्बल चूज करते हैं तो हमने तो पढ़ा है कि वर्बल भी। तो कैसे इसे हम मिक्स कर सकते हैं, तो हम यहाँ पर जो सही आंसर टिक करेंगे वो रहेगा आपका इंडिविजुअल। क्यों? क्योंकि इंडिविजुअल में दोनों आता है, वर्बल भी आता है, नॉन वर्बल भी आता है। और वेक्सलर आपका कैसा है, इंडिविजुअल टेस्ट तो है ही, लेकिन दोनों है, वर्बल भी है और नॉन वर्बल भी है। क्वेश्चन क्लियर हो गया पहला जो वेक्सलर से पूछा जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरी बात कि ये जो टेस्ट है आपका वो किसके द्वारा दिया गया है, गिवन बाय वेक्सलर। इन्होंने अपने नाम पर ही इस टेस्ट का नाम रख दिया था वेक्सलर इंटेलिजेंस स्केल। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन कि अगर आपको पूछ लिया जाए कि क्वेश्चन के, अ, क्वेश्चन में ही क्या है आपके पास आंसर है, वेक्सलर इंटेलिजेंस स्केल किसने दिया है, तो सबसे बढ़िया कि ये किसने दिया है, खुद वेक्सलर ने दिया, जिन्होंने अपने नाम पर ही इसका नाम रख दिया वेक्सलर इंटेलिजेंस स्केल। दूसरा क्वेश्चन क्लियर है यहाँ से, ठीक है। अब देखिए ये जो वेक्सलर था इन्होंने क्या किया, जो अपने टेस्ट दिए वो दो तरह की कैटेगरीज में डिवाइड किए। वेक्सलर ने अपने जो टेस्ट दिए वो किसके लिए थे, चिल्ड्रन के लिए भी थे और एडल्ट के लिए भी थे। किसके लिए थे, चिल्ड्रन के लिए भी थे और एडल्ट के लिए भी थे, ठीक है। अब देखो आपको यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि वो कौन सा पर्सन है जिसने फर्स्ट टाइम एडल्ट के ऊपर Intelligence Test को दिया था, मतलब प्रौढ़ों के ऊपर बुद्धि परीक्षण को प्रेजेंट किया था, ठीक है। तो यहाँ पर आपने ध्यान रखना है first person who develop, who develop first intelligence test, first intelligence test on adults. ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा चुका है एग्जाम में कि वो कौन सा पर्सन है जिसने पहली बार प्रौढ़ों के ऊपर बुद्धि परीक्षण को दिया था। तो ये पर्सन पहला है जिसने एडल्ट्स के ऊपर Intelligence Test दिया था, ठीक है। अब देखो बीनेट ने पहला बुद्धि परीक्षण दिया, लेकिन वो किसके लिए था, बच्चों के लिए। मैक्सिमम लोगों ने बच्चों के लिए ही बुद्धि परीक्षण को प्रेजेंट किया। ये पर्सन पहला था जिसने बच्चों के साथ-साथ एडल्ट के लिए भी बुद्धि परीक्षण दिया था। तो ये पहला व्यक्ति जिसने पहला बुद्धि परीक्षण दिया था किसके लिए, एडल्ट के लिए। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। क्लियर है सभी को, ठीक है।
तो अब यहाँ पर हमारे पास बात आती है कि एडल्ट के लिए इन्होंने कौन सा टेस्ट दिया और चिल्ड्रन के लिए इन्होंने कौन सा टेस्ट दिया था, ठीक है। तो ये वाला जो पोर्शन है वो करेंगे हम अपनी नेक्स्ट क्लास में कि एडल्ट के लिए इन्होंने कौन सा टेस्ट दिया और चिल्ड्रन के लिए इन्होंने कौन सा टेस्ट दिया, उन टेस्ट के नाम क्या है और वहाँ से क्वेश्चन जो है वो किस तरह से आपके एग्जाम में पूछा जाता है। ओके देन, मिलते हैं फिर हम अपनी नेक्स्ट क्लास में। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you everyone.